नमस्कार, मैं Rajesh Lakhera, assistant professor chemistry. आज अपना टॉपिक है शील्डिंग क्या होता है, परिरक्षण क्या होता है, इसका अध्ययन करते हैं। परिरक्षण तो परिरक्षण में क्या होता है इसको अपने समझेंगे कि एनएमआर स्पेक्ट्रोस्कोपी में रेफरेंस के रूप में टीएमएस काम में लिया जाता है। टीएमएस होता है टेट्रामेथिल सिलेन। टेट्रामेथिल सिलेन में सिलिकॉन के चारों तरफ चार मिथाइल समय जुड़े होते हैं। और परिरक्षण में क्या होता है कि यदि कोई संकेत टीएमएस के नज़दीक प्राप्त होता है तो उस घटना को कहा जाता है शील्डिंग यानी परिरक्षण, और कोई भी संकेत टीएमएस से दूर प्राप्त होता है उसको कहा जाता है डीशील्डिंग या विपरिरक्षण। और टीएमएस के नज़दीक वाले क्षेत्र को कहा जाता है उच्च क्षेत्र, और टीएमएस से दूर वाले क्षेत्र को कहा जाता है निम्न क्षेत्र। और टीएमएस और संकेत के बीच की जो दूरी होती है उसको कहा जाता है केमिकल शिफ्ट। अपने अच्छे तरीके से जानते हैं कि परमाणु होता है, परमाणु के अंदर एक नाभिक पाई जाती है, नाभिक में न्यूट्रॉन व प्रोटॉन पाए जाते हैं, नाभिक के चारों ओर इलेक्ट्रॉन है वो निश्चित कक्षाओं में चक्कर लगाता है। नाभिक के चारों ओर इलेक्ट्रॉन निश्चित कक्षाओं में चक्कर लगाता है तो एक सूक्ष्म धारा बहती है, एक सूक्ष्म धारा बहती है। और जब भी कोई धारा बहती है तो ओर्स्टेड के नियम के अनुसार एक चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो जाता है। जब भी कोई धारा बहती है तो ओर्स्टेड के अनुसार एक चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो जाता है। एनएमआर स्पेक्ट्रम जब भी लिया जाता है, एनएमआर स्पेक्ट्रम जब भी लिया जाता है तो क्या करते हैं, एक बाहर से चुंबकीय क्षेत्र लगाना पड़ता है। जैसे देखो कोई भी, ये मान लो एक चुंबकीय क्षेत्र है जो पदार्थ जो अपने लिया है, किसी भी अणु का जो स्पेक्ट्रम लेना चाह रही है अपने, उसका लिया है, तो अपने ऐसे कह दें पदार्थ द्वारा उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र, ये पदार्थ द्वारा उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र था। थोड़ा सा बड़ा बना देता हूँ, ये पदार्थ द्वारा उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र था। तो यानी कि कोई भी परमाणु है चाहे कोई अणु है, वो एक, एक चुंबक की भांति व्यवहार करता है। जब भी बाहर से कोई चुंबकीय क्षेत्र लगाया जाता है, यदि बाहर से लगाई गई चुंबकीय क्षेत्र और जो पदार्थ द्वारा उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र की दिशा विपरीत हो जाए, ये पदार्थ द्वारा चुंबकीय क्षेत्र इतना था और मान लो बाहर से लगाया गया चुंबकीय क्षेत्र है वो इतना है, ये क्या है दोबारा देखें, ये मान लो पदार्थ द्वारा उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र है, दोबारा से देखें, एक अपने किसी का भी स्पेक्ट्रम लेना होता है तो एक चुंबकीय क्षेत्र अपने को लगाना पड़े, पड़ता है। ये मान लो कि क्या है, बाहर से लगाया गया चुंबकीय क्षेत्र है, बाहर से लगाया गया चुंबकीय क्षेत्र है, बाहर से लगाया गया चुंबकीय क्षेत्र है। ये मान लो कि आप इतना चुंबकीय क्षेत्र बाहर से लगाया गया, और अपने जानते हैं कि अणु है वो खुद भी एक चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न कर देता है। यदि मान लो इनकी दिशा विपरीत हो, अणु द्वारा चुंबकीय क्षेत्र की दिशा है वो इस प्रकार से है, उसकी उल्टी है, ये क्या है, अपने ऐसे कह दें पदार्थ द्वारा उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र है। ये चुंबकीय क्षेत्र है वो पदार्थ ने खुद ने उत्पन्न किया है। बाहर से अपने इतना लगाया था, मान लो बाहर से दस लगाया था, पदार्थ ने उत्पन्न कर दिया चार, तो अब बचा कितना, और ये विपरीत हो गया, विपरीत हो गया तो जो बचा है वो प्रभावी चुंबकीय क्षेत्र का मान अब क्या हो गया, प्रभावी चुंबकीय क्षेत्र इतना ही बचा, मान लो दस, दस में से उल्टा लग गया चार, तो बचा कितना छः। तो ये क्या है, प्रभावी चुंबकीय क्षेत्र, यानी पदार्थ द्वारा बाहर से लगाया गया चुंबकीय क्षेत्र और पदार्थ द्वारा उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र की दिशा क्या है, विपरीत है, जिससे प्रभावी चुंबकीय क्षेत्र के मान में क्या आ जाती है, कमी आ जाती है। इसी घटना को क्या कहा जाता है, परिरक्षण कहा जाता है। इसी घटना को क्या कहा जाता है, परिरक्षण कहा जाता है। यानी कि परिरक्षण का अर्थ है शील्डिंग। इस घटना को क्या नाम दिया, शील्डिंग। शील्डिंग यानी कि परिरक्षण कहेंगे इसे, शील्डिंग यानी कि परिरक्षण। तो सबके ध्यान में आ गया होगा शील्डिंग क्या होती है। दोबारा सुनो कि कोई भी नाभिक है, नाभिक में न्यूट्रॉन व प्रोटॉन पाए जाते हैं तो और इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर चक्कर लगाता है। इलेक्ट्रॉन है अपनी अक्ष पर भी घूमता है, इस गति को कहा जाता है चक्रण गति। और नाभिक के चारों ओर भी घूमता है, इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर भी घूमता है, इसको कहा जाता है कक्षीय गति। कक्षीय गति व चक्रण गति दोनों के कारण ही परमाणु है वो एक सूक्ष्म चुंबक की भांति व्यवहार करता है, यानी समान स्मॉल मैग्नेट की भांति व्यवहार करता है।
सूक्ष्म चुंबक की भांति व्यवहार करता है, जिसके फलस्वरूप क्या होता है, सूक्ष्म चुंबक की भांति व्यवहार करता है, जिसके फलस्वरूप इसका एक चुंबकीय क्षेत्र है। और यदि देखो जैसे मान लो पदार्थ ने उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र की दिशा इस प्रकार से है, यानी कि ऐसे है, और अपने पदार्थ ने मान लो कि इस प्रकार से चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न किया और अपने एक चुंबकीय क्षेत्र इस प्रकार से लगा दिया, इधर एन रखा और इधर एस रखा, तो एक चुंबकीय क्षेत्र ऐसे लग गया, ऐसे तो लग गया, लेकिन पदार्थ ने उत्पन्न किया है उसकी दिशा क्या है, नीचे। तो अब प्रभावी चुंबकीय क्षेत्र कितना बचा, इतना बचा। यानी कि जब बाहर से लगाया गया चुंबकीय क्षेत्र और पदार्थ द्वारा उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र की दिशा विपरीत हो तो प्रभावी चुंबकीय क्षेत्र का मान क्या आ जाता है, कम आ जाता है। इसी घटना को परिरक्षण कहते हैं, शील्डिंग कहते हैं। इस घटना का नाम क्या हुआ भाई, पदार्थ द्वारा उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र और बाहर से लगाए गए चुंबकीय क्षेत्र की दिशा विपरीत हो, इस घटना को शील्डिंग कहा जाता है। और शील्डिंग का अर्थ होता है बचाना। बाहर से इतना चुंबकीय क्षेत्र रखा तो रक्षा कितनी की इसने, इसकी रक्षा करने के लिए इसने बाहर से लगा इतना महसूस ही नहीं होने दिया, महसूस कितना होने दिया, इतना ही चुंबकीय क्षेत्र महसूस होने दिया। यानी कि चुंबकीय क्षेत्र से क्या की है, रक्षा की है, शील्ड की है, इसीलिए इसका नाम क्या पड़ गया, शील्डिंग, यानी कि परिरक्षण। और टीएमएस होता है, टीएमएस से टेट्रामेथिल सिलेन में चार मिथाइल समूह जुड़े होते हैं। ये हाईली शील्डेड होता है, ये कैसा होता है, हाईली शील्डेड होता है। हाईली शील्डेड होने के कारण इसका जो संकेत है वो बहुत ही निम्न क्षेत्र में प्राप्त होता है, जहां भी प्राप्त होता है उसको डेल्टा जीरो कहा जाता है। और टो का मान इसके लिए क्या रख दिया, टेन, यानी कि यानी कोई भी संकेत है वो कम से कम कहाँ प्राप्त हो सकता है, कम से कम किसका प्राप्त हो सकता है, टीएमएस का, और का भी प्राप्त हो सकता है, लेकिन टीएमएस है वही यूज क्यों किया जाता है रेफरेंस के रूप में, तो इसका कारण क्या है, ये एक स्टेबल है। ऐसा नहीं कि अपने इन अनस्टेबल हो इसको डाल दें तो ये किसी के साथ क्रिया कर लेगा, यानी कि स्टेबल है इसका मतलब क्या है, ये कम क्रियाशील है, कम क्रियाशील है यानी कि क्रियाशील नहीं है, यानी रेफरेंस के रूप में काम में लेना होगा तो जिस कंपाउंड का एनएमआर संकेत ज्ञात करें उसके अंदर थोड़ा सा इसको मिलाना पड़ेगा तभी तो इसका संकेत आएगा। यदि ये ज़्यादा क्रियाशील हो, होगा तो जिस कंपाउंड के साथ मिलाएंगे उसी के साथ क्या कर लेगा, ये क्रिया कर लेगा। तो ये लेकिन ये क्रिया करता नहीं, कम क्रियाशील है यानी क्रियाशील नहीं है, स्टेबल है यानी कि ऐसा ही नहीं है कि जिस जिसके साथ मिलाए टूट ही गया। तीसरी बात क्या है, ये हाईली शील्डेड है यानी कि बहुत ज़्यादा परिरक्षित है, हाईली शील्डेड है, जिसके कारण इसका संकेत है वो उच्च क्षेत्र में प्राप्त होता है, यानी कि डेल्टा का मान है, उच्च क्षेत्र का मतलब क्या है, डेल्टा का मान क्या है, कम है, तो डेल्टा का मान कम कितना है, डेल्टा का मान शून्य है, और टो क्या पाएगा अधिक है, टो का मान क्या है, टेन। तो इसीलिए ये टीएमएस का ही उपयोग रेफरेंस के रूप में करते हैं। तो कई बार एग्जाम में आ जाता है कि एनएमआर स्पेक्ट्रोस्कोपी में टीएमएस है वही रेफरेंस के रूप में क्यों काम में लिया जाता है, और या फिर ऐसे आ जाए कि एनएमआर स्पेक्ट्रोस्कोपी में रेफरेंस के रूप में क्या काम में लिया जाता है और क्यों काम में लिया जाता है। तो क्या काम में लिया जाता है, वो टीएमएस काम में लिया जाता है, टेट्रामेथाइल सिलेन, टेट्रामेथाइल सिलेन, टेट्रामेथाइल सिलेन काम में लिया जाता है। क्यों काम में लिया जाता है? क्योंकि ये क्या है, स्टेबल कंपाउंड है, क्रियाशील नहीं है, हाईली परिरक्षित है, यानी कि हाईली शील्डेड प्रोटॉन है, बारह प्रोटॉन है इसमें। अब प्रोटॉन होता है, जितने ज़्यादा प्रोटॉन होते हैं एनएमआर संकेत की ऊंचाई बढ़ जाती है, यानी एनएमआर संकेत दृष्टिगोचर हो जाता है, दिख जाता है। तो इसमें प्रोटॉनों की संख्या देखो, एक ही कंपाउंड में प्रोटॉन की संख्या कितनी है, बारह प्रोटॉन है। प्रोटॉन की संख्या बढ़ने पर एनएमआर संकेत है वो अपने को सुस्पष्ट दिखाई देता है। तो यानी कि जब एनएमआर स्पेक्ट्रम लेंगे तो एनएमआर संकेत आ जाएगा, कम मात्रा में टीएमएस डालने से ही संकेत अच्छा प्राप्त हो जाएगा। उच्च क्षेत्र में प्राप्त होता है, क्योंकि जब भी कोई एनएमआर संकेत लेते हैं अपने, तो एनएमआर संकेत कहाँ से प्राप्त होता है, यदि वो टीएमएस के नज़दीक प्राप्त होता है तो इसको कहा जाता है उच्च क्षेत्र, और टीएमएस से दूर प्राप्त होता है तो इसको कहा जाता है निम्न क्षेत्र। तो ये जो टीएमएस है, कोई भी मान लो ये संकेत प्राप्त हुआ है तो इस संकेत को क्या कहेंगे, उच्च क्षेत्र में प्राप्त हुआ है। और यदि ये संकेत कोई दूर प्राप्त होता है इसको क्या कहेंगे, ये निम्न क्षेत्र में प्राप्त हुआ है। उच्च क्षेत्र वाले को क्या कहेंगे, शिल्डेड, शिल्डेड प्रोटॉन कहेंगे। और निम्न क्षेत्र वाले को क्या कहेंगे, डीशिल्डेड प्रोटॉन कहेंगे। तो एक शील्डेड प्रोटॉन है, एक डीशील्डेड प्रोटॉन है, यानी कि उच्च क्षेत्र में उसको शील्डेड प्रोटॉन कहेंगे, निम्न क्षेत्र में उसको डीशील्डेड प्रोटॉन कहेंगे। तो शील्डेड प्रोटॉन है, इस घटना को क्या कहेंगे? इस घटना को अपने शील्डिंग कहेंगे। इस घटना को शील्डिंग, शील्डिंग कहेंगे, यानी कि परिरक्षण कहेंगे। और यदि संकेत है वो थोड़ी दूर प्राप्त हो रही है टीएमएस से, यानी कि टीएमएस के लिए डेल्टा का मान जीरो होता है। ये मान लो डेल्टा का मान एक पर प्राप्त हुआ है, ये डेल्टा का मान नौ पर प्राप्त हुआ है, तो ये डीशील्डेड है। ऐसा एक नो रूल नहीं है कोई, बस डेल्टा टीएमएस के नज़दीक है तो उसको उच्च क्षेत्र, टीएमएस से दूर है तो उसको निम्न क्षेत्र। तो टीएमएस क्या है, एक रेफरेंस के रूप में काम में लिया है। रेफरेंस के रूप में क्यों काम में लिया? स्टेबल है, क्रियाशील नहीं है। स्टेबल है इसका मतलब क्रियाशील नहीं है, ये तो लगभग एक बात होगी ना। स्टेबल होगा इसका मतलब क्रियाशील नहीं है। परिरक्षित है, परिरक्षित का मतलब हाईली शील्डेड है, उच्च क्षेत्र में संकेत प्राप्त होता है, डेल्टा का मान जीरो पर प्राप्त होता है, जहां पर प्राप्त होता है उसको जीरो मान लिया गया। और भी काम में लिया जाते हैं रेफरेंस के रूप में, ऐसा नहीं है टीएमएस ही काम में लिया जाता है, और भी काम में लिए जा सकते हैं, लेकिन मुख्य रूप से टीएमएस का उपयोग ही किया जाता है। हाँ, टीएमएस के कोई संकेत प्राप्त नज़दीक होता है तो उस क्षेत्र कहा जाता है, इसको शील्डेड कहा जाता है। यदि मान दूर प्राप्त होता है, डेल्टा का मान बढ़ गया तो डीशील्ड, डीशील्डेड कहा जाता है। तो आप ऐसे ध्यान रख लो, डी समानुपाती, डी समानुपाती, डी समानुपाती, यानी कि डीशील्डेड प्रोटॉन के लिए डेल्टा है वो बड़ा होता है, यानी कि डीशील्डिंग समानुपाती डेल्टा, जितनी डीशील्डिंग होगी उतने डेल्टा बढ़ेगा। और इस संकेत निम्न क्षेत्र में प्राप्त होगा, निम्न क्षेत्र का मतलब है डाउन फील्ड में प्राप्त होगा, संकेत निम्न क्षेत्र में प्राप्त होगा, यानी कि डीशील्डिंग से डेल्टा बढ़ जाता है, संकेत डाउन फील्ड में चला जाता है। ऐसा कब होता है? जब डेफिशिएंसी ऑफ इलेक्ट्रॉन हो, तो चार डी से याद रखना है, यानी कि डीशील्डिंग से डेल्टा बढ़ जाता है, संकेत डाउन फील्ड में प्राप्त होता है और संकेत डाउन फील्ड में प्राप्त होता है। ऐसा तब होता है जब डेफिशिएंसी ऑफ इलेक्ट्रॉन हो, यानी कि प्रोटॉनों से इलेक्ट्रॉन बहुत दूर चले जाएं, यानी कि प्रोटॉनों से इलेक्ट्रॉन बहुत दूर चले जाएं। कैसे समझो इस बात को, जैसे C H three C H two F है, एफ इलेक्ट्रॉनों को खींचेगा तो ये खिंचाव बल इस प्रोटॉनों पर ज़्यादा पड़ेगा, तो इनकी क्या होगी, डीशील्डिंग होगी।
इन, इन प्रोटॉनों के संकेत डाउन फील्ड में चले जाएंगे। इन प्रोटॉनों के संकेत कहाँ चले जाएंगे? डाउन फील्ड में चले जाएंगे। इनके डेल्टा अधिक आएगा। इस, इस घटना से डीशील्डिंग होगी, क्योंकि यहाँ पर क्या हो रही है? डेफिशिएंसी। यहाँ पर क्या हो रही है? डेफिशिएंसी ऑफ इलेक्ट्रॉन हो रही है, इलेक्ट्रॉनों की कमी हो रही है। अब इलेक्ट्रॉन की कमी क्यों हो रही है वो थोड़ा सा देखो। जैसे देखो C H three C H H और एफ कह दूँ मैं, एच को अलग अलग दर्शा दिया। फ्लोरीन की विद्युत ऋणता चार दुनिया में सबसे ज़्यादा होने का नहीं, बंध के इलेक्ट्रॉन खींचेगा, ये खिंचाव बल कार्बन पर पड़ेगा, कार्बन से जुड़े हुए परमाणु से ये खींचेगा तो हाइड्रोजन से इलेक्ट्रॉन क्या हो रही है, बहुत दूर जा रही है। हाइड्रोजन के पास डेफिशिएंसी ऑफ इलेक्ट्रॉन हो रही है, डेफिशिएंसी ऑफ इलेक्ट्रॉन बढ़ेगी तो डेल्टा बढ़ेगा, डीशील्डिंग होगी, डाउन फील्ड में चला जाएगा। तो ये तो प्रभावित करने वाले कारक अपने ज़्यादा पड़ेंगे। ये पढ़, बता दिया कि टीएमएस का उपयोग क्यों किया जाता है और ये बता दिया कि इस घटना को शील्डिंग क्यों कहा जाता है, शील्डिंग क्या होती है, इस घटना को शील्डिंग ही क्यों कहा। तो ये सभी बातें विचार बता दी गई है। फिर भी थोड़ा दोबारा सुनो शील्डिंग के बारे में। जब बाहर से लगाई गई चुंबकीय क्षेत्र की दिशा पदार्थ द्वारा उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र की दिशा के विपरीत हो तो प्रभावी चुंबकीय क्षेत्र का मान कम हो जाता है, इसे परीरक्षण कहा जाता है। परीक्षण के फलस्वरूप डेल्टा के मान में कमी आ जाती है, संकेत उच्च क्षेत्र में प्राप्त होता है, जैसा आपको डायग्राम के अंदर दिखा दिया गया है। इसके बाद बात करते हैं अपने डीशील्डिंग की।